तो ये मोनोपोली बंद करने के लिए ये भी चाहिए कि एक फैमिली से एक आदमी है और एक आदमी को एक ही जिम्मेदारी दी जाए ताकि वो बाखूबी अपनी जिम्मेदारियों को निभा सके। और इससे हम लोग माइनॉरिटीज़ में भी काफ़ी मतलब नाराज़गी है इसको लेकर। शुभेंदु अधिकारी की बात कर रही थी, उनको ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ही बनाया, उनको आपने सारे पोर्टफोलियोज दिए, उनको मिनिस्टर भी थे, एमपी भी थे और अचानक से वो चले गए। तो इसको नुकसान किसको, हमारे वो हम वोटर्स को होता है इसको नुकसान ना, हमने तो किसी पे ट्रस्ट करके एक वोट दिया था। पहले तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि अपीजिंग पॉलिटिक्स बंद कर दी जाए। डेवलपमेंट के पॉलिटिक्स से अगर काम हो तो शायद इतनी जद्दोजहद नहीं करना पड़े। जितने भी लोग आते हैं वो एक अपीजिंग अपीजमेंट लेकर आते हैं और जो लोग सत्ता सीट पकड़ के बैठ जाते हैं वो जाने का नाम नहीं लेते और वो फिर पुश्त पुश्त भाई बहन बीवी, मतलब हम हटे तो बीवी, बीवी हटे तो बच्चा, बच्चा तो भाई, मतलब ये पूरा एक विशेष सर्कल उनकी उन्हीं तक सीमित हो जाता है या उनके यस मैन। तो ये नहीं होना चाहिए, इससे बहुत सारा नुकसान है। अब माइनॉरिटीज़ में भी देख लीजिए कि एक आदमी पे सारी जिम्मेदारी दे दी गई, जबकि एक आदमी इतनी जिम्मेदारी नहीं संभाल सकता। और क्यों? और कोई लोग नहीं है जो जिनको आप अलग अलग जिम्मेदारी दीजिए ताकि लोग अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभा सकें। ऐसे बहुत सारे इंस्टेंस मेरे साथ हुए हुए भी हैं, मैं नाम नहीं लूँगी किस पॉलिटिशियन के साथ, लेकिन मैं जब उनके पास एक काम लेकर गई तो मैं काम लेकर गई तो वो बहुत मतलब इरिटेट हो गए, एकदम गुस्सा हो गए, क्या मैं इंसान नहीं हूँ? अरे अगर आप इंसान हैं तो आप एक इतनी जिम्मेदारी लाद के लेके बैठे तो आपने क्यों इतनी जिम्मेदारी, जब आप नहीं कर सकते हैं इतना काम तो आप मत लीजिए इतनी जिम्मेदारी, आप बोल दीजिए कि मुझे उतनी जिम्मेदारी दीजिए जितनी हम कर सकते हैं। एज अ पॉलिटिशियन हम तो आपके पास जाएंगे, हमने आपको वोट चुनकर वहाँ पे ला के खड़ा किया है, तो जब हमारी कोई परेशानी होगी तो हम तो जाएंगे आपके पास, तो आपको जिम्मेदारी नहीं लेना चाहिए। और हमारे पॉलिटिकल जो ये हैं लीडर्स हैं या जो मैनिफेस्टो देते हैं तो उनको भी इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि एक आदमी को इतनी जिम्मेदारी नहीं दी जाए कि वो निभा नहीं सके और वो अपने यस मैन को लेकर सारे ऑर्गेनाइजेशंस में सारे तरफ फैला देते हैं कि सब संभालो सब करो, एक विशेष सर्कल तरह सारा कुछ संभालते हैं, तो जिसकी वजह से परेशानी होती है और एक मोनोपोली हो जाती है। तो ये मोनोपोली बंद करने के लिए ये भी चाहिए कि एक फैमिली से एक आदमी है और एक आदमी को एक ही जिम्मेदारी दी जाए ताकि वो बाखूबी अपनी जिम्मेदारियों को निभा सके। और इससे हम लोग माइनॉरिटीज़ में भी काफ़ी मतलब नाराज़गी है इसको लेकर। अभी तो सिनेरियो ऐसा है कि जिस वजह से हम अपनी नाराज़गी ज़्यादा नहीं दिखा सकते, लेकिन इससे हम खुश नहीं हैं कि एक आदमी को आप इतनी जिम्मेदारी दे दी। और इसी तरीके से सारे, जैसे अब आप शुभेंदु अधिकारी की बात कर रही थी, उनको ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ही बनाया, उनको आपने सारे पोर्टफोलियोज दिए, उनको मिनिस्टर भी थे, एमपी भी थे और अचानक से वो चले गए। तो इसको नुकसान किसको, हमारे वो हम वोटर्स को होता है इसको नुकसान ना, हमने तो किसी पे ट्रस्ट करके एक वोट दिया था और वो अचानक से जब चले जाते हैं तो ऐसे लोगों को दस लोगों पे आप जिम्मेदारी बांटिए तो एक कंपटीशन लेवल भी रहेगा, तो लोग सोचेंगे जाने से पहले आने से पहले क्या करना है क्या नहीं करना है। मुआशरे को तो नुकसान हो रहा है ना, और भी जितने लोग जो काम कर रहे हैं उनको मौका नहीं मिल रहा है आगे आने का। बहुत सारे लोग हैं जो ज़मीनी सतह पे काम कर रहे हैं, लेकिन इनके विशेष शकल की वजह से उनको मौका नहीं मिल रहा काम में आने का। और पार्टी को भी चाहिए, अगर उनको जनता का वोट का ट्रस्ट चाहिए तो उनको ये काम करना होगा कि अलग अलग लोगों को ज़िम्मेदारी दें, क्योंकि जब लोगों का काम नहीं होता है, चाहे वो किसी भी अभी जैसे मेडिकल की ज़िम्मेदारी देख लीजिए, काम नहीं हो रहा है तो लोग अपनी नाराज़गी दिखा रहे हैं। तो इसी तरीके से जब मेरा काम नहीं होगा तो हम तो नाराज़गी दिखाएँगे। आप एक इंसान को इतनी ज़िम्मेदारी दीजिए जितनी वो निभा सके। आप एक आदमी को पंचायत मिनिस्टर भी है, स्टेट मिनिस्टर भी है, मतलब सारे ज़िम्मेदारी एक ही दो तीन आदमी को और सारे पावर्स को आपने पूरा सेंट्रलाइज कर दिया और एक, एक मोनोपोली जैसी चल रही है। तो ये मोनोपोली नहीं होना चाहिए। It's democratic right, democratic country है, तो ये राइट्स को भी आप डेमोक्रेटिक बांटिए और एक अच्छा मुआशरा इससे होगा। जब लोग कॉम्पिटिटिवली काम करेंगे तो एक अच्छा रिजल्ट निकल कर आएगा। देखिए, पहले तो जनता और लोगों को समझना चाहिए कि वो हर वक्त झंडा पकड़ने के लिए क्यों तैयार हो जाते हैं। आपको उससे क्या फ़ायदा है? अगर आपको कोई फ़ायदा हो तो बोलिए कि आप झंडा पकड़िए। और पार्टी को भी चाहिए कि पार्टी को तो फ़ायदा है, पार्टी को तो यस मैन मिल जाते हैं। कुछ थोड़ी चीज़ जैसे मैंने कहा अपीजिंग पॉलिटिक्स है, तो ये टोटली अपीजिंग पॉलिटिक्स से काम होता है। तो अपीजिंग पॉलिटिक्स ज़्यादा दिन नहीं चलेगी, जनता कुछ दिन तक बेवकूफ़ बन सकती है लेकिन ज़्यादा दिन बेवकूफ़ नहीं बनेगी। और मैं लो, लोगों से भी अपील करती हूँ कि बस हर वक्त झंडा पकड़ने के लिए तैयार हो जाइए। हर मोहल्ले में एक लीडर नहीं हो सकता, हर एक वार्ड में एक लीडर हो सकता है, हर एक कंस्टिट्यूंसी में एक लीडर हो सकता है। तो ये मोहल्ला मोहल्ला क्लब क्लब वाइज जो झंडे पकड़े लोग हैं तो उनको भी इस बात सोचना चाहिए कि इस तरीके से एक मोनोपोली को में साथ ना दें और एक कॉम्पिटिटिव पॉलिटिशियन सिनेरियो बनाकर रखें ताकि लोग मजबूर रहें काम करने के लिए। और अगर जब तक ये मोनोपोली रहेगी ये लोग काम नहीं करेंगे। सीपीएम के टाइम में तो नुक्कड़ नुक्कड़ पे तो पॉलिटिशियन नहीं हुआ करते थे और मेरा इतना तजुर्बा भी नहीं है क्योंकि मैं उस टाइम इतनी एक्टिव भी नहीं रहती थी। लेकिन उस टाइम भी जो माइनॉरिटी की जो हालत हुई, मतलब पैंतीस सालों में, अगर सच्चार कमेटी की रिपोर्ट उसी टाइम आई थी और बंगाल की माइनॉरिटीज़ की हालत बहुत ख़राब हुई। अगर पैंतीस साल में सीपीएम अगर काम की होती तो शायद ये नतीजा नहीं होता। एक पढ़ी लिखी पार्टी थी, एक अच्छा है उनका एक पोर्टफोलियो था, पॉलिटिशियंस भी काफ़ी मतलब मतलब पॉलिटिकल पार्टी अगर आप ज्वाइन करते हैं तो एक अरसा होता है, उसके बाद ही आपको एक पोजीशन मिलती है, सीट मिलती है। तो एक अच्छा तरीका था। लेकिन फिर वही बात है ना कि उन्होंने भी कहीं ना कहीं एकदम माइनॉरिटी को दबा के रख दिया था, तो इस वजह से वो उनको हटना पड़ा। और यहाँ पे माइनॉरिटी की बातें बहुत सारी होती हैं, लेकिन अभी भी माइनॉरिटीज़ को कोई ऐसा, बस ये यहाँ अपीजमेंट है, अभी भी कोई डेवलपमेंट वाली कोई बात नहीं है। अभी का इलेक्शन आप देख लीजिए, क्या मैनिफेस्टो, कोई भी मैनिफेस्टो नहीं है। लेकिन अभी हम लोगों का वोट की इतनी इंपॉर्टेंट है और उसके बावजूद भी हमारा कोई भी मैनिफेस्टो नहीं है। तो ये हमारे पॉलिटिशियंस की भी कमी है, जो हमारे माइनॉरिटीज रिप्रेजेंटेटिव्स जो खड़े हैं, जो सो कॉल्ड माइनॉरिटी, तो इनकी कमी है। इन लोगों ने हमारी आवाज़ को पहुँचाते ही नहीं है वहाँ तक। आप खड़े होइए, हम आपके पीछे खड़े हैं। आप तो पहले आते हैं इलेक्शन के टाइम में कि भाई आप मेरे पीछे खड़े हो जाइए, और जब हम लोग खड़े हो जाते हैं तो इलेक्शन के बाद वो गायब हो जाते हैं। तो ये कितने दिन चलेगा? पूरी माइनॉरिटीज़ के आवाज़ दबी है। अगर thirty four percent minority votes का इतना इंपॉर्टेंस है तो इस किसी चीज़ को मनवाना कोई मुश्किल काम नहीं था। तो ये पूरी पूरी आवाज़ दबा दी जा रही है। आप हमारे स्कूल्स देखिए, आप माइनॉरिटीज़ का इंस्टीट्यूशंस देखिए, आप जितने सोशल इंस्टीट्यूशंस माइनॉरिटीज़ के हैं उसमें सारे पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस इतने ज़्यादा हैं कि वो इंडिपेंडेंटली काम ही नहीं कर सकते। कोई भी प्रोग्रेसिव काम माइनॉरिटीज़ में होता ही नहीं है।
तो ये एक बहुत बड़ी मसले की बात है। उर्दू अकेडमी आप देख लीजिए, आप मुस्लिम इंस्टीट्यूट देख लीजिए, वहाँ औरतों को औरतों औरतों का बड़ा एक मसला है। औरतों को तो आने ही नहीं दिया जाता है। मुस्लिम इंस्टीट्यूट में मैन पावर इतना ज़्यादा रूल करता है कि औरतों को आगे आने ही नहीं देता और औरतें वही आगे आती हैं जो या तो जो बहुत लड़ने वाली हों, अगर वो किस्मत रही तो उनकी आवाज़ अगर आगे तक पहुंची तो शायद वो निकल आती हैं आगे, और या तो फिर ये वो यसमैन वाली लेडीज़ लोग होती हैं जो आती हैं, लेकिन जो ग्राउंड लेवल से काम करती हैं वैसा कुछ है ही नहीं। मुस्लिम इंस्टीट्यूट जैसा इंस्टीट्यूशन जो माइनॉरिटीज़ का एक इंस्टीट्यूशन है, वहाँ मुसलमान लड़कियों को पढ़ने की इजाज़त नहीं है, जिसके लिए हमने आवाज़ भी उठाई थी, लेकिन हमारे लीडरान की तरफ से एक भी आवाज़ नहीं आई। आज के ज़माने में we look twenty first century में हम लोग रह रहे हैं, जहाँ औरतों को बराबर से बराबर हुकूक का हुकूक की बात है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, लेकिन हमें मिलता नहीं है हमारा राइट। वो बच्चियों को अभी भी मतलब उनका राइट नहीं मिला। ठीक है, उनको इजाज़त मिल गई है, पॉलिटिकल अभी सिनेरियो है, उनको बोला गया है कि ठीक है आप पढ़ सकते हैं, लेकिन हम लोगों को हमेशा पीछे रखा जाता है, हम लोगों को आगे आने ही नहीं दिया जाता है। इसका एक बहुत ही दीदी को भी सोचना चाहिए कि माइनॉरिटीज़ वुमेंस को आगे लाएं, because बहुत सारी वुमेंस एक्टिवली काम कर रही हैं और ज़मीनी ज़मीनी सतह पर काम कर रही हैं और काफ़ी डेडिकेशन के साथ हैं। ऐसा नहीं है कि डेडिकेशन नहीं है, और ये अगर सामने आएंगे तो बहुत सारा चेंजेस आएगा सोसाइटी में। और औरतों की आधी आधी आबादी है, तो आधी आबादी में हमारी रिप्रेजेंटेशन कितनी है? फिल्म एक्टर्स से हमारी रिप्रेजेंटेशन नहीं है। ज़मीनी सतह पर से लोगों को लाइए। फिल्म आप जितनी पॉलिटिकल जो हमारी तरफ से हैं, किसी फिल्म एक्ट्रेस से या कोई इन्फ्लुएंशियल फैमिली से, वो हमसे नहीं कनेक्ट कर पाती हैं, ना हम उनसे कनेक्ट कर पाते हैं। कनेक्शन तो दूर, हम उनके पास पहुंच ही नहीं पाते। वो भले आ जाती हैं, एक, एक बार इलेक्शन का टाइम होगा, गाड़ी में बैठकर हाई करती हुई चली जाती हैं, लेकिन उसके बाद वो कहीं नज़र नहीं आती। फिर वो हाई सोसाइटी में मूव करती हैं, हाई सोसाइटी का काम होता है, हमारे ज़मीनी सतह पर कोई भी काम नहीं होता है। तो इसका हमको बहुत अफसोस भी है और हम लोग कहीं ना कहीं बहुत चीटेड फील करते हैं इस मैटर को लेकर, और इसकी शिकायत हमको अपने माइनॉरिटी लीडर से भी है। दोस्तों
कहीं ना कहीं एक मायूसी होती है ऐसे लीडर को इंतखाब करने के बाद।
बिल्कुल मायूसी होती है, ऐसा लगता है खींच के निकाल के फेंक दिया जाए कि आप हमारे वोट्स को इतने साल से यूज़ कर रहे हैं, लगभग दस साल हो गया है, ये तीसरा टर्म हो जाएगा, तो अगर इस तीसरे टर्म में भी अगर हमारा कोई डेवलपमेंट नहीं है, मैनिफेस्टो ही नहीं है, तो हमारे लीडर क्या कर रहे हैं बैठकर? उनको शर्म नहीं आती है? आप माइनॉरिटी वोट की तो बात करते हैं, माइनॉरिटी राइट्स की क्यों नहीं बात करते हैं? आप औरतों की क्यों नहीं बात करते हैं? उनको शर्म आना चाहिए और हम लोगों को भी चाहिए कि इन बातों को समझें और ऐसे लोगों को निकाल के फेंक दें। और हम लोगों को थोपा जाता है ऐसे रिप्रेजेंटेटिव जिनको हम रिप्रेजेंट ही नहीं करते। हमको हमको राइट है कि इलेक्टेड मेंबर्स हम लेकर आए, हमको सिलेक्टेड मेंबर्स नहीं चाहिए। हम लोग जब वहाँ धरने में बैठे थे, इसके लिए जब हम लोग लड़ रहे थे, तो हम लोगों ने कहा था और ये आश्वासन दिया गया था कि ठीक है मेंबर्स को शामिल किया जाएगा औरतों को, लेकिन नहीं शामिल किया गया। बोले ना, मेन मोनोपली और मेन पॉलिटिशियन की जो मोनोपली है ना, ये बहुत ख़राब मोनोपली है और औरतों को लड़ कर आने के लिए बहुत हिम्मत की ज़रूरत होती है जो सब औरतों में नहीं होती है। और एक दो औरतें अगर लड़ना भी चाहती हैं तो बहुत मुश्किल होता है, लड़ती हैं लेकिन वो फिर एक्सक्लूड कर दी जाती हैं, तो वो बहुत मुश्किल होता है। तो ये सब चीज़ें बहुत ही नाइंसाफ़ी वाली बात है। आज की अगर सेंचुरी में हम लोगों को इस तरह से रखा जाए, मुस्लिम वुमेन्स हैं तो मुस्लिम वुमेन्स का मतलब ये नहीं है कि वो बैकवर्ड हैं। हम सर बंद करते हैं अपनी इज्जत के लिए, लेकिन मेरे दिमाग खाली नहीं है, हम अपना दिमाग इस्तेमाल करना हर फील्ड में जानते हैं। बीजेपी पे तो मैं बिल्कुल नहीं जाऊंगी, क्योंकि बीजेपी तो एक पॉलिटिकल मतलब रिलीजियस पॉलिटिकल पार्टी है। उनका तो बस मुद्दा ही होता है कि हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, लेकिन मुस्लिम्स वुमेन्स जो हैं तो कहीं ना कहीं अभी भी डिप्राइव्ड हैं और उनको उनका हुकूक नहीं मिलता है, उनको जो राइट्स मिलना चाहिए। माइनॉरिटीज़ जो thirty thirty four percent thirty seven percent हमारा वोटिंग राइट्स है, तो उसमें कितनी मुसलमान औरतें हैं सामने? तो ये सब चीज़ों में तो हम लोगों को भाई थर्टी, अगर आधे मर्द है तो आधे औरत हैं, तो इस रेशियो को बराबर रखा जाए। हमारे तो राइट बनता है कि हम उसमें आए।